किसी ने सच ही कहा है कि किस्मत भी उन्हीं पे फिदा होती है जो मेहनत करते हैं। वो न रंग देखती है, न रूप देखती है, न जात देखती है, न पात देखती है। वो ना ये देखती है कि आप कितने अमीर घर में पैदा हुए हैं और वो ना ये देखती है कि आप कितने गरीब घर में पैदा हुए हैं। वो कुछ नहीं देखती है, बस वो ये देखती है कि कौन सच्चे मन से, ईमानदारी से मेहनत कर रहा है, बस उसी की किस्मत बन जाती है। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में जिसका नाम है garjana jeet ki। तो भाई बहुत सारे सवाल आप लोगों के रहते हैं और आज मैं बहुत सारी ऐसी चीज़ें बताऊंगी जो जिसका आप लोग बहुत दिन से वेट कर रहे हैं। पहली बात तो मैं यही बता दूं कि आप लोग मेरे life के बारे में बहुत कुछ जानना चाहते हैं कि दीदी आप अपनी life के बारे में बताइए, क्या हुआ था आपके साथ, क्या struggle रहा आपका। और आप लोग फिर ये जा मतलब क्वेश्चन तो आप लोगों का रहता ही है। और फिर कल वाली जो वीडियो थी जो मैंने अपने काम करने वाला थोड़ा सा दिखाया था, वो भी इसलिए दिखाया था कि आ, मतलब आप लोग को motivation हो सके कि काम करते करते भी आ, बाकी चीज़ें भी मैनेज की जाती हैं। तो सारे चीज़ों का आज हम लोग इतनी सारी चीज़ों का हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो लंबा नहीं करूंगी क्योंकि आप लोगों के भी पढ़ाई का समय है और आप लोग भी पढ़िए। और क्वेश्चन ये था कि मैं बहुत स्लो लर्नर हूँ और बहुत धीरे धीरे जब कुछ सीखता हूँ तो फिर कैसे मैनेज किया जाए, पढ़ाई नज़दीक है, तो इस सब पर बात करेंगे। तो पहले इसी पर बात करते हैं कि मैं बहुत स्लो लर्नर हूँ, है ना, कैसे पढ़ें। तो देखिए बहुत स्लो लर्नर हूँ, अगर बहुत धीमे सीखता हूँ तो इसमें बस आपकी एक ही चीज़ काम आ सकती है, वो है आपका दृढ़ संकल्प। आपने जो सोच लिया वो आपको करना है। अगर <clears throat> आप धीरे धीरे सीखते हैं तो इसमें क्या होता है ना कि जब आप आपको लगेगा कि बहुत टाइम ले रहा है कोई चीज़, तो आपका मन घबराने लगेगा, फिर आप टॉपिक चेंज कर लेंगे और फिर या तो वहीं पे छोड़ देते हैं। यही काम सबसे बड़ी गलती होती है जब हम कोई चीज़ की तैयारी करते हैं। मेरे साथ भी था, मेरे साथ स्लो लर्नर तो था ही, साथ में जो भुलक्कड़पन था मेरा कि मतलब मैं परेशान आज भी रहती हूँ, कोई भी चीज़ बहुत ध्यान से, इसलिए मैं लिखती हूँ, जान लीजिए आज भी है ना कोई चीज़ काम करना रहता है तो मैं एक दिन पहले लिख लेती हूँ कि मुझे भूल जाती हैं चीज़ें। तो यही चीज़ पढ़ाई के साथ, और पढ़ाई में कितना दिमाग एकदम ध्यान लगाना पड़ता है आप लोग तो समझ ही रहे हैं। तो इसीलिए आप दृढ़ संकल्प, दो दो काम करिए। दृढ़ संकल्प आपका होना चाहिए कि चाहे कुछ भी हो जाए मुझे करना है तो करना है, टारगेट बनाइए, है ना, टाइम टेबल बनाइए, टारगेट बनाइए और घबराइए मत। अगर आपको अपनी कमजोरी पता है कि मैं बहुत स्लो लर्नर हूँ, सबसे अच्छी बात यही है, तो आपको पता होना चाहिए कि ठीक है मैं धीरे धीरे ही सीखूंगा। लेकिन एक चीज़ जान लीजिए, जो स्लो लर्नर है ना, आप देखिएगा कि जब आप थोड़ा थोड़ा टॉपिक तैयार करेंगे, कुछ आगे बढ़ेंगे, लेकिन कुछ समय के बाद आप ये देखेंगे ना कि आपकी स्पीड अपने आप फास्ट हो जाती है। जैसे गाड़ी जब हम चलाना सीखते हैं या साइकिल ही, पहले स्लो लर्नर रहते हैं, पहले नया नया अगर हम सीखे हैं तो धीरे धीरे चलाते हैं, लेकिन अपने आप वो स्पीड कब हमारी तेज़ हो जाती है हमें पता ही नहीं चलता, क्योंकि हम एक्सपर्ट हो जाते हैं। तो आपके साथ भी ऐसा ही होगा, उसमें घबराने की बात नहीं है। आप कंटिन्यू पढ़ते जाइए, आपकी स्पीड अपने आप बन जाएगी। बस दृढ़ संकल्प कि जो मैंने ठान लिया उतना करना है तो करना है, ठीक है, इसमें तो यही एक काम आएगा। और रिवीजन है ना, भूलता कब है? रिवीजन जब नहीं होता है। तो आप अपनी अगर कमज़ोरी जान रहे हैं कि मुझे भूल जा रहा है, मैं स्लो लर्नर हूँ, तो रिवीजन करिए और दृढ़ संकल्प, दो काम करिए, टाइम टेबल बनाइए, टारगेट बनाइए और इसी तरह से पढ़ाई करिए। फिर एक क्वेश्चन, हाँ, जो कल वाली वीडियो थी जो था कि मैंने काम करना दिखा, देखिए वो मेरी प्रॉब्लम नहीं है, है ना। जैसे मुझे बहुत सारे मेरे आप लोग अपने हैं, अपने तरफ से बताते हैं दीदी मेड रख लीजिए आपको आराम हो जाएगा। ये चीज़ मैं भी सोचती हूँ, लगी थी मेड बहुत पहले लगी थी, लेकिन जानते हैं ना उन लोगों का काम मेरे पापा को पसंद नहीं आता है। और काम की बात तो छोड़िए, वो मेरी प्रॉब्लम नहीं है। जो मैं कल दिखा रही थी ना, उसमें मैं ये दिखाई थी कि मैं इतना व्यस्त रहती हूँ कि मुझे कुछ फालतू चीज़ के लिए टाइम ही नहीं रहता। वो अच्छी चीज़ है कि आपका हाथ पैर चल रहा है। मैं अक्सर देखी हूँ ये चीज़ ना कि 90% घरों में झाड़ू और बर्तन के लिए मेड रखी ही जाती हैं। मैं तो यही नहीं समझ पाती हूँ कि ऐसा क्यों है। आखिर आप अब वर्कआउट करते हैं अपने शरीर को सही करने के लिए, बाहर टहलने जाते हैं, जिम जाते हैं, तो फिर ये काम करने में क्यों मेड रखी जाती है? पैसा भी लेती है, आपके मन मुताबिक काम भी नहीं करेगी। और सबसे बड़ी बात, मेरा नहीं रखने का नतीजा, मतलब सबसे बड़ा रीज़न ये है किसी के भरोसे बैठना। अब वो आदत मेरे में नहीं है कि मैं किसी के लिए वेट करूं, वो आएगी तब ये काम। इससे अच्छा भैया जब तक वेट करो तब तक दस मिनट पंद्रह मिनट तो लगेगा, अपना काम कर लो। तो ये वाली चीज़ है, वो मेरी प्रॉब्लम नहीं है, जान लीजिए। और कितना भी काम रहेगा मैं मैनेज कर लूँगी। और रही बात आगे भविष्य में हो सकता है कि मैं कुछ बाहर का काम ज़्यादा करूँ, घर का काम करने के लिए टाइम ना मिले, तो फिर अगर मुझे ज़रूरत लगी तो मैं ये भी कर लूँगी, रख लूँगी मैं। लेकिन ऐसी कोई बात नहीं, अभी फ़िलहाल वो मेरी प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा लगता है कि चलो इसी बहाने आपकी शरीर फिट रहती है और आप अपने हिसाब से काम करते हैं, अपने हिसाब से बनाते हैं, उनके भरोसे, किसी के भरोसे मेरा काम नहीं हो पाता है, तो बस यही वजह है। और सबसे बड़ी, बड़ा सवाल जो आप लोगों का हमेशा, आप लोग बहुत उत्सुक हैं कि दीदी बताइए कि आपकी life में क्या हुआ था, क्या संघर्ष था जो आप बताती नहीं हैं, और मतलब बताइए तो हम लोगों को भी कुछ motivation मिले। देखिए सबसे बड़ी बात तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि मेरी life में जो हुआ था ना, वो किसी एक फिल्म की इंटरेस्टिंग स्टोरी नहीं होती है, वैसी है। जिस दिन आप लोग सुनेंगे ना तो आप लोग दांतों तले अपनी उंगली दबा लेंगे कि इतना ऐसे कैसे हो सकता है, ऐसे कैसे हो सकता है। जैसे फिल्म में आप देखते हैं ना कि कोई कोई एक कहानी चलती है, उसमें ट्विस्ट आते हैं, ऐसा होता है वैसा होता है, सेम मेरे साथ ऐसा हुआ है। फिर आप लोगों के दिमाग में ये भी चलेगा कि आपके साथ ही क्यों, आप बहुत बड़ी सेलिब्रिटी तो कोई है नहीं ना, ना कोई बहुत बड़ी आदमी है, ना कोई ऐसा कुछ है, बिल्कुल नहीं है। लेकिन एक चीज़ जान लीजिए कि इस ज़माने में जिसके माँ बाप बहुत सीधे हैं, जो अपने कोई भी चीज़ किसी पे ट्रस्ट मतलब करके करेंगे, एकदम आँख बंद करके विश्वास कर लेंगे, उनके बच्चों की life में या उनके ही life में ये सारी प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। तो ये सारी चीज़ें हैं, यही सारी चीज़ें हैं। और एक क्वेश्चन का तो मैं आपके जवाब दे देती हूँ। जैसे बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये चलता है कि क्या मेरा डाइवोर्स हो गया था या ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है। मैं तो उनमें से हूँ, किसी का साथ मैं ज़िंदगी भर छोड़ूँ ही ना, ज़िंदगी भर साथ निभा निभाने वाल, वालों में से हूँ। जैसा आप लोग कहते हैं ना दीदी इतना struggle है, मैं ये कर रही हूँ, सारी चीज़ें मेरे साथ हो चुकी हैं। मैं अब आपको जो दिखती हूँ पहले ऐसी नहीं थी, मेरे साथ कोई डाइवोर्स वोर्स नहीं हुआ है और ना ही मुझे किसी ने छोड़ा है और ना ही मतलब मैं क्या बताऊँ, बहुत सारी चीज़ें हैं बताने के लिए और आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा मेरे जीवन से, ये जान लीजिए। जो मैं देख दिखती हूँ ना, मैं ऐसी थी ही नहीं पहले, तो ये सारी चीज़ें मैं बताऊँगी। लेकिन मैं सही समय का इंतज़ार इसलिए कर रही हूँ ना कि मुझे एक बड़ा मंच चाहिए, बहुत बड़ा मंच चाहिए कि मेरी आवाज़ पूरी दुनिया तक जाए, क्योंकि मुझे बहुत सारी चीज़ों के लिए हर्ट किया गया है, बहुत सारी चीज़ों के लिए ना कंप्लेन किया गया है, कहा गया है कि तुम एक तो मेरे कानों में आज तक आवाज़ गूंजती है कि तुम कटोरा लेके भीख मांगोगी, है ना। तो जान लीजिए कि मेरा ये नौकरी करना, और आज भी आप देखते हैं ना कि मैं दिखाती ज़रूर हूँ कि मैं मैंने किया, तो ये सा बहुत सारी रीज़न है, बहुत कुछ कहा गया मुझे। अभी वही ना कह रही हूँ कि मेरी स्टोरी तो ऐसी स्टोरी है कि अगर मैं एक किताब भी लिखूँ ना तो वो भी शायद कम पड़ जाए। तो यही सारी चीज़ें हैं, लेकिन मैं उस सही समय का इंतज़ार करूँ, सारी चीज़ें आपके सामने आएंगी। आप लोग तो जुड़े ही हुए हैं मुझसे। और हाँ, आगे जीवन में, life में मुझे आगे बढ़ना है, बहुत कुछ करने का मैंने सोचा है। क्या कहना है, कहना नहीं है मुझे, करके दिखाना है, लोगों का जवाब देना, लोगों का अप, अपने मतलब मन के सुकून के लिए। मेरे बच, मैंने एक बच्चे को जन्म दिया है तो उसकी पूरी जिम्मेदारी मेरी बनती है। मैं किसी के भरोसे नहीं बैठी हूँ कि मेरे बच्चे को कोई करे, है ना, क्योंकि जानते हैं कहने वाले तो बहुत है कि मैंने ये किया, मैंने वो किया, करता कोई नहीं है, सब झूठ है। लेकिन बस यही है कि मैं मैंने मतलब अभी तो थोड़ा मैंने साबित किया कि मैं हाँ, मैं अपने बच्चे के लिए बहुत कुछ कर सकती हूँ, आगे भी मैं कर लूँगी, इतना कर दूंगी ना कि लोग देखेंगे कि हाँ देखो अकेले एक माँ होके कितना कर ली। और life में आगे बढ़ना है, पीछे मुझे पलट के नहीं देखना है। सभी अपनी अपनी life में खुश हैं, सब अपने परिवार के साथ खुश हैं, आपकी किसी को नहीं पड़ी है। आप लोग झूठे में परेशान रहते हैं दूसरों के चक्कर में। मैंने बहुत बड़ी सीख ली है अपनी life से। आप लोग ये एक बार जान लीजिए, किसी के चक्कर में मत रहिए, अपनी ज़िंदगी को देखिए। एक टाइम आएगा कि आप लोगों को भी ये चीज़ समझ में आएगी, लेकिन समय बीत चुका होगा, आप किसी लायक नहीं रहेंगे, एक जॉब भी नहीं पा पाएंगे तब, और तब फिर आपकी मजबूरी हो जाएगी कि ज़िंदगी भर उनकी गुलामी करिए। तो मत करिए ऐसा, आप सेवा करिए, अपना कर्तव्य निभाइए, लेकिन अपने विषय में ज़रूर सोचिए, अपने बच्चों के विषय में ज़रूर सोचिए, ठीक है। और आप एक माँ तो हैं अच्छी, आप एक पत्नी अच्छी होंगी, बहू अच्छी होंगी, बेटी सब कुछ अच्छी होगी, सारे रिश्ते अच्छे होंगे, लेकिन उससे पहले आप एक इंसान हैं, आपको अपनी life के विषय में सोचना ही चाहिए। किसी तीसरे को इंटरफेयर मत करने दीजिए अपनी life में कि तुम ऐसा करो वैसा, कुछ नहीं। आपके पास आपका दिमाग है, इतना कुछ आप लोग भी झंझावात अभी तक झेल रहे हैं, इतने सारे दुख, जरूर आपका कॉमन सेंस कुछ कह रहा होगा। और ये जिसके ज़िंदगी में प्रॉब्लम है, किसी को भी उठा के देख लीजिए, लता मंगेशकर को देख लीजिए, हरिवंश राय बच्चन को देख लीजिए, अटल बिहारी वाजपेयी को देख लीजिए, और मैं किसका किसका नाम गिनाऊँ, मतलब अब्राहम लिंकन को देख लीजिए, हमारे जो अब्दुल कलाम जी हैं उनको देख लीजिए, किसका आप नाम गिनाएंगे जो बहुत बड़ी हस्ती हुए हैं, उनकी life में इतनी सारी दिक्कतें थीं। निराला जी को देख लीजिए, महादेवी वर्मा को देख लीजिए, किसका किसका नाम गिनाऊँ मैं। तो मेरे लिए ये सब प्रेरणा है और मैं इसीलिए struggle और फाइट आज भी कर रही हूँ कि मुझे करके दिखाना, और सब अपने हाथ में है, ठीक है, सब अपने हाथ में है। आप लोग चिंता मत करिए, बस पढ़ाई करते रहिए। मेरे साथ जुड़े हैं तो life में पीछे हटना मैं तो कभी नहीं दिखाऊंगी कि मैं पीछे हट गई। अब कुछ ऐसा हो जाए तो मैं नहीं कह सकती, लेकिन जब तक शरीर में जान है मैं आ, अपना पैर आगे बढ़ाने की ही कोशिश करूँगी और अपने बच्चे के लिए इतना करके जाऊँगी, इतना कर दूँगी कि लोग देखेंगे कि हाँ किस किसको मैंने क्या कह दिया था, किसको कौन सी बात हर्ट हो गई। झूठी शान, झूठा ये सब सब रखा रह जाएगा, इस दुनिया से सब कुछ छोड़ के चले जाना है। लेकिन इतना ना किसी को कर दो कि कोई व्यक्ति मजबूर हो जाए घर से बाहर निकलने के लिए, कुछ करने के लिए। आप देखिए, मैं सरकारी नौकरी में हूँ, लेकिन उसके बावजूद आप देख सकते हैं ना कि मैं बहुत सारा चीज़ सोच रही हूँ आगे करने का। क्यों? क्योंकि मुझे एक एक तिल तिल कहते हैं ना जोड़ के मुझे कुछ बहुत कुछ करना है। मुझे ऐसा नहीं है कि कोई करके देने वाला है। मैं अपने माँ बाप से अब एक रुपया और कुछ नहीं लूँगी, क्योंकि मेरे माँ बाप जो हैं अब उनकी एज ख़त्म हो चुकी है, वो लोग शांति से रहें, मेरा जो कष्ट है वो लोग तो भोग ही रहे हैं। तो इसके मतलब मैं खुद अपने से करने में सक्षम हूँ, मुझे अच्छा लगता है। तो बस आप लोगों का ये क्वेश्चन था, मैं बताऊँगी ज़रूर और बहुत अच्छे तरीके से बताऊँगी, लेकिन थोड़ा सा मेरा जो है ना और एक जगह बनने दीजिए, समाज में एक जगह बनने दीजिए। बस यही जान लीजिए कि मेरे साथ ऐसा वैसा कुछ नहीं हुआ था, बहुत एक उससे भी कुछ <laughs> अलग ही हुआ था, है ना। तो मैं सब बताऊंगी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोगों की परीक्षा भाई देखिए सुनाई दे रहा है कि नज़दीक है, जैसा मुझे सुनाई दे रहा है आप लोग तैयारी करिए, खूब जम के तैयारी करिए। और फिलहाल इस सब चक्कर में मत रहिए कि उनकी ज़िंदगी में क्या हुआ, कुछ नहीं, बस इतना जान लीजिए कि दीदी के साथ ऐसा हुआ था जो किसी के साथ नहीं हुआ था, इतना मुश्किल हुआ था, है ना। और लेकिन मेरे से भी बहुत कुछ पढ़े होंगे, बहुत लोग पढ़े होंगे, ऐसा नहीं कह सकती मैं कि मेरी प्रॉब्लम बड़ी, सबको अपनी प्रॉब्लम बड़ी लगती है। तो <clears throat> लेकिन आप लोग अभी पढ़ाई पे ध्यान लगाइए, ठीक है। फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी बात होगी तो मैं बात आ, कोई भी बात होगी तो कमेंट के माध्यम से बताइएगा। तो बोलते बोलते कभी कभी ना कुछ भी बोलने लगते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।